उत्तर प्रदेश के सीतापुर से पहली बार कोई विधायक viral audio की वजह से चर्चा में आया है, वरना तो जिले के कई विधायक अवैध कब्जा, जूता कांड जैसे मामलों से चर्चा में आते रहे हैं, वो चाहे जिस राजनीतिक दल के रहे हों। इस टेप कांड के एपिसोड के बाद पहली बार vidhayak rakesh rathaur ने किसी मीडिया संस्थान से टेलीफोनिक बातचीत की है और वो चाहते हैं कि यह बात दुनिया के सामने जानी चाहिए, जिसके चलते Awadh News इस ऑडियो यानी कि टेलीफोनिक बातचीत को आप सबके सामने प्रसारित कर रहा है।
नमस्कार भाई साहब।
जी जी। ये पूछ रहा था विधायक जी कि इस समय ये ऑडियो वायरल होने के बाद
जी जी।
आपके पास फोन तो बहुत सारे आ रहे होंगे पूरे देश भर से।
हाँ भाई साहब, फोन तो आए हैं मेरे पास हैं। आज सुबह ही वो बिहार से फोन आया था, वो जनार्दन कोई रविदासी जी थे और बड़ा भावुक हो गए बेचारे, हम भी उनकी बात सुन के बड़ा भावुक हो गए।
जी। जी जी।
तो उन्होंने कहा कि हमको तो अब उम्मीद खत्म हो गई थी, उनको लगता था कि अब संविधान बाबा साहब का बनाया और नहीं बचेगा।
जी जी।
तो जब ये बात कही तो हम भी भावुक हो गए। और बहुत से फोन, ये तो बात है नीरज भाई साहब कि आप लोगों के कारण बहुत सी जगह से फोन आए।
बहुत सारे सामाजिक संगठनों ने हमें भी पत्र भेजे हैं जो समर्थन कर रहे हैं इन बातों का।
जी जी। हाँ जी, हाँ जी, हमारे पास भी कुर्मी पटेल सभा, गुर्जर सभा, लोधी सभा, तमाम सेनाओं के और तमाम जातियों के राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्षों के फोन आ गए।
जी जी। तो इस पूरे एपिसोड के बाद कैसा लग रहा है आपको, कैसा समय बीत रहा है?
नीरज भैया, दुख है, दुख इस बात से है कि वो मेरी किसी से मतलब निजी बातचीत है और निजी बातचीत में हमको लगता है लोग उतना संजीदा नहीं होते हैं।
जी जी जी।
सार्वजनिक मंच पे कहना, सार्वजनिक स्थल पे कहना और निजी बातचीत में दोनों में अंतर होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने वो निजी बातचीत की, अब वो मेरा फोन टेप किया गया या डाटा हैक किया गया, जो भी हुआ,
हम्म हम्म
या एक दिन मेरा मोबाइल गिर गया था 2-3 घंटे के लिए, उसमें इसका दुरुपयोग किया गया।
हम्म
तो वो मेरी निजी बातचीतों को काट पीट के छाट के चलाया जा रहा है, जो दुख देता है कि इस तरीके के षड्यंत्र।
हम्म हम्म हम्म, जी
अगर मेरा अपराध क्या है भाई, मेरा अपराध क्या है?
जी जी जी।
मैं तेली जात में पैदा होकर अगर विधायक बना तो क्या मेरा ये अपराध है?
बिल्कुल जी।
भाई लोग क्या बातचीत नहीं करते, अपने मित्रों से नहीं करते, अपने परिवार से नहीं करते, अपनी पत्नी से नहीं करते, अपने रिश्तेदारों से नहीं करते क्या?
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म,
और उसका इस तरीके से आप दुरुपयोग करके और उसको सार्वजनिक करते घूम रहे हैं और तोड़ मरोड़ के, तो दुख तो होता है।
जी। हम्म।
लेकिन नीरज भाई, एक बात ये भी हमको इसमें सीखने को मिली, मैं आज प्रण कर लिया हूँ कि एक बेटी थी, शादी कर दी है, जीवन में मतलब अगर जरूरत पड़ी तो खून का एक एक कतरा दे दूंगा, सिद्धांतों के खातिर, देश के खातिर एक एक कतरा दे के इस दुनिया से विदा लूंगा।
जी जी। हम्म। जी। बिल्कुल, क्योंकि अब लोगों की जी जी।
ठीक है,
क्योंकि अब जो लोग फोन करते हैं उनकी उम्मीद बहुत बढ़ गई है आपसे।
हम बता रहे नीरज भाई, हम भी थोड़ा सेंटिमेंटल हैं और हमको कल एक अधिकारी ने कहा भी है कि डिप्रेशन में है, तो डिप्रेशन में तो नहीं हूं मैं, डिप्रेशन में तो नहीं है।
जी जी। जी। अच्छा। हम्म।
कोई सेना के प्रमुख जी कह रहे हैं तो उनसे कह रहे हैं कि अरे वो कुछ नहीं, उनका कुछ बचा नहीं है, डिप्रेशन में है।
अच्छा अच्छा।
तो डिप्रेशन में तो नहीं हूँ, ये बिल्कुल पक्का है, लेकिन अगर जरूरत पड़ी देश के लिए, संविधान के खातिर, तो इसी जगह रह के एक एक कतरा खून दे के जाऊंगा, विदा लूंगा।
हम्म।
जब मीडिया संस्थान के साथी के द्वारा दूसरा सवाल यह पूछा गया कि आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्या इसकी वजह आपकी जाति है या कोई और वजह है, तब क्या बोले विधायक सदर rakesh rathaur, आगे आप सुनिए।
मैं तेली जाति में जन्म लेने के बाद से मिले जाति अपमान व दुख को कभी अपने व्यवहार में नहीं आने दिया, लेकिन विधायक बनने के बाद पल पल जो तीव्र प्रहार मेरे ऊपर हुए जात को लेके, उसमें कभी कभी मैं अपने आवेगों को संभालने में असमर्थ रहा। लेकिन यहाँ भी मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा व्यक्तिगत कारण जरूर रहा, लेकिन वो सार्वजनिक व्यवहार में मैंने कभी परिलक्षित नहीं होने दिया। और सभी ये मानते हैं कि मैं भी मानता हूँ कि बगैर मजबूत समाज के निर्माण किए हम मजबूत राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते हैं। और जिन बातों को मैंने उठाया वो बस इतना था कि जो लोग कमज़ोर हैं, जिन लोगों को अभी समानता का हक संविधान में दिए दायरे के अनुसार नहीं मिला, तो उनकी बात करना मेरी समझ से कोई अपराध की श्रेणी में नहीं आता। मैं नीरज में एक घटना बताना चाहूँगा आपसे। मैं जिस मकान में रहता हूँ वो दो सड़क पे है। कोने के कमरे में मैं लेटता हूँ और थोड़ा सा बस पढ़ने की आदत है, रात में समय मिलने पे पढ़ने का भी प्रयास करता हूँ। कमरे में नीरज भाई मैं बताऊँ, अक्सर जब मैं लेटता हूँ तो मेरे मन में डर का एक भाव रहता है, कहीं सड़क पर से कोई माँ बहन करता हुआ ना निकल जाए। और ये अक्सर मेरे साथ होता रहा है। एक दिन मेरी बेटी, तब वो यहीं थी, कहने लगी बहुत द्रवित होकर कि डैडी आप करते क्यों नहीं कुछ। अब ये बर्ताव मेरे साथ विधायक बनने के बाद बार बार हुआ। कभी सोचता हूँ नीरज भाई कि मैंने पूरे जीवन में कभी शराब छुई नहीं, मेरे परिवार में नहीं किसी ने छुई। पिताजी 13 भारतीय भाषाएं जानते थे और पूरे देश के अंदर निःशुल्क पढ़ाने का कार्य किया।
और कुछ साहित्य के ऊपर भी काम किया, कुछ पुस्तकें भी लिखी। मैंने भी अपने पूरे राजनीतिक जीवन में कभी एक अपराधी को नहीं जोड़ा, कभी किसी अपराधी से मिला नहीं, प्रयास नहीं किया। और आप पता कर लीजिए 3 साल हैं। वैसे तो अब कोई साजिश करता मिल जाए तो मैंने कहीं कोई सार्वजनिक ठेका, पट्टा, स्टैंड, खनन, आलू बालू, कहीं प्रशासन से भी पता कर लीजिए, मेरा कहीं पे रोल नहीं है और ना कभी हमने प्रयास किया। और प्रयास ये भी किया कि इसी विधानसभा क्षेत्र में कुछ सार्वजनिक कार्य ऐसे हैं, जैसे एक शुरुआत की हमने शहर के नाले जब मैं चुना गया तो सिल्ट से भरे पड़े थे। हमने अपने निजी खर्चे से 3 महीने लगभग शहर के 70-80% नाले तल तक साफ कराए और उसका परिणाम ये आया कि 2 साल ये शहर जल भराव से मुक्त रहा। इसी तरीके से शहर के बीच में बहने वाली सराय नदी के ऊपर भी काम किया। एक पोकलैंड मशीन खरीदा छोटे वाले भाई के नाम पे कर्जा लेके, 40 लाख रुपए का नीरज भाई कर्जा है, उसके ऊपर 90,000 रुपये महीने किस्त आती है। लगभग 1 साल उस नदी के अंदर काम किया और मरी हुई नदी जो नाले में तब्दील हो गई थी उसका स्वरूप बदला, ऑक्सीजन बढ़ी पानी में, जल प्रवाह बढ़ा, सोते खुले। लेकिन बड़े दुख के साथ मेरी आंखें भर आती हैं कि जब उसका दुर्दशा देखता हूँ, जितने भी शहर के अंदर से नाले गिरते हैं, मैं 2 साल लगातार प्रयास करता रहा, माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मिला, लेकिन उन नालों के ऊपर एक नाला पक्का नहीं कराया जा सका, एक नाले को नदी में गिरने से रोकने का प्रयास नहीं किया गया। यहाँ तक कि जिन नालों के ऊपर हमने छोटा सा बंधा बना के जाली लगवा दी थी, वो भी क्षेत्र के लोगों के द्वारा या मेरे द्वारा ही उनको तुड़वा के हटवाना पड़ा, क्योंकि उसकी नियमित सफाई नहीं होती थी। सिल्ट रोकने और पॉलीथीन रोकने के लिए जो व्यवस्था की गई थी उसकी भी नियमित सफाई नहीं की गई। तो इस तरीके से मैंने प्रयास किया, कभी प्रयास किया कोई असत्य बात न कहूँ, कोई झूठा वादा न करूँ, लेकिन उसके बाद इन अपमानों का दौर लगातार चला।
जब मीडिया संस्थान के साथी के द्वारा विधायक जी से यह पूछा गया कि आपको जो पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के द्वारा नोटिस थमाया गया है उसके जवाब में आपने क्या भेजा है या जवाब भेजा है कि नहीं, तब फिर विधायक का जवाब सुनिए।
मैंने जवाब भेज दिया है नोटिस का। और हम लोग अपने संगठन के मार्फत से पूरे प्रदेश में पाखंड, अज्ञानता व जातिवाद के खिलाफ लंबे अरसे से काम कर रहे हैं और मेरा मानना है कि पाखंड, अखंड, अज्ञानता व जातिवाद का समूल नाश किए बगैर हम एक मजबूत समाज व मजबूत राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते।
कोरोना जैसी भयंकर बीमारी को देखकर हमें स्वास्थ्य सेवाओं के निचले पायदान से उठकर गंभीर सोच, आचरण व अनुसंधान पर पूरा ध्यान जहां केंद्रित किए जाने की आवश्यकता थी, तो उस दौर में मैंने इस बात ज़रूर कही कि लोगों ने जिस तरीके से थाली और ताली के समय भीड़ का प्रदर्शन किया, सड़कों पर निकल पड़े, तो वो भी तो इस बीमारी को वाहक बनने में, बढ़ाने में कारण बना। मैं जानता हूँ साजिशों की शुरुआत है, शुरुआती दौर है और हमें भी गंभीर चुनौतियाँ मेरे सामने आएंगी और हमें उनमें जूझना भी पड़ेगा। लेकिन इसमें नीरज भाई दोष नहीं किसी का है, मैंने मानता। अब दोष मेरा अपना इस जात में पैदा होना है कि जिसके कारण ये चुनौतियाँ पूरे जीवन मेरे साथ रहेंगी है। लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी देश के लिए, संविधान के खातिर, तो इसी जगह रह के एक एक कतरा खून दे के जाऊँ।